नमस्कार, political panchayat देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं hinglaj dan और इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर दो तस्वीरें देख रहे हैं। एक तस्वीर मार्च 2023 की है, दूसरी तस्वीर 24 फरवरी 2024 की है। एक तस्वीर jaipur की है, दूसरी तस्वीर barmer में हो रहे कार्यक्रम की है। एक तस्वीर जाट महासभा की ओर से आयोजित जाट महाकुंभ की है, दूसरी तस्वीर राजपूत युवा सम्मेलन की है। जाट महाकुंभ का आयोजन मोटे तौर पर जाट महासभा की ओर से किया गया। राजपूत युवा सम्मेलन के आयोजकों की लिस्ट में पवन सिंह महेचा barmer आगोर का नाम है, प्रवीण सिंह मीठड़ी का नाम है, विजय सिंह राठौड़ तारातरा का नाम है, जैसा कि पोस्टरों में छपा है। जाट महासभा के आयोजन और उसमें शामिल लोगों की एक तस्वीर को देखें या फिर राजपूत युवा सम्मेलन और जो प्रतिभा सम्मान समारोह barmer के महावीर टाउन हॉल में हुआ, इसके अंदर अतिथि गणों की लिस्ट की अगर बात करें तो एक बात दोनों में कॉमन है। जाट महाकुंभ जो समाज के नाम पर हुआ और ये कार्यक्रम जो राजपूत युवा सम्मेलन है, ये भी मोटे तौर पर समाज के नाम का कार्यक्रम। हालांकि जाट महाकुंभ प्रदेश स्तर का कार्यक्रम था, बड़ा कार्यक्रम था, ये छोटा कार्यक्रम जिले स्तर का था। लेकिन एक समानता ये थी कि इन दोनों कार्यक्रमों में शामिल होने वाले, मंच पर बैठने वाले ज्यादातर लोग राजनीतिक थे। कुछ व्यावसायिक जगत के भी थे, कुछ समाज जग, सेवी जगत के भी थे, लेकिन ज्यादातर लोग राजनीतिक थे। दोनों कार्यक्रमों का संदेश और मंसूबे राजनीतिक थे। एक और बात कॉमन थी, वो ये थी कि जाट महाकुंभ में बीजेपी और कांग्रेस की परंपरागत पॉलिटिक्स की लाइन से हटकर राजनीति करने वाले hanuman beniwal को न उस कार्यक्रम में बुलाया गया, न मंच पर जगह मिली। दूसरी तस्वीर जो राजपूत युवा सम्मेलन की है, इसमें भी barmer की राजनीति में बीजेपी कांग्रेस की परंपरागत पॉलिटिक्स से हटकर राजनीति कर रहे हैं और राजपूत समाज के मौजूदा वक्त में सबसे तेजी से उभरते हुए चेहरे के तौर पर अपनी पहचान स्थापित कर चुके। हालांकि राजनीति में स्थापित शब्द का जिक्र तब होता है जब कोई व्यक्ति लंबे समय तक अपने खूंटे गाड़ कर रखे, तब हम उस नेता को स्थापित नेता कहते हैं। लेकिन फिर भी कम समय में तेजी से उभरे ravindra singh bhati जो शिव से विधायक है, उनका इस लिस्ट से नाम गायब है। barmer में हो रहे कार्यक्रम में बीकानेर के कोलायत से विधायक देवी सिंह भाटी के पोते अंशुमान सिंह भाटी का नाम है। barmer में हो रहे इस कार्यक्रम में जो और नाम है वो स्वरूप सिंह खारा का नाम है, पराक्रम सिंह राठौड़ जो चूरू से ताल्लुक रखते हैं, राजेंद्र राठौड़ के बेटे हैं, उनका नाम है। आजाद सिंह राठौड़, गंगा सिंह काठाड़ी, किशोर सिंह कानोड़, जोगेंद्र सिंह चौहान, महावीर सिंह चूली, विक्रम सिंह तारात्रा और जितेंद्र सिंह बुड़किया, ये तमाम नाम हैं। लेकिन एक नाम जो समाज के चेहरे के तौर पर, युवा चेहरे के तौर पर मारवाड़ में अपनी पहचान स्थापित कर चुका है, वो गायब है।
ठीक वैसे ही जैसे jaipur में हुए जाट महाकुंभ से वो चेहरा गायब था जिसने सूबे के अंदर जाट राजनीति को एक नई दिशा दी, क्योंकि जाट राजनीति को शुरुआती दिशा मिर्धा परिवार ने दी नागौर के, समय के साथ साथ में शेखावाटी में ओला परिवार ने दी, मारवाड़ के अंदर मदेरना परिवार ने दी, लेकिन मौजूदा दौर में पिछले दो दशक के अंदर प्रदेश की राजनीति में जाट राजनीति को जिसने दिशा दी वो उस मंच से गायब थे। उनका आयोजन करने वाला में राजाराम मील का प्रमुख नाम था, जो उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे से पहले सामाजिक छवि से ज़्यादा कारोबार और एक, अ, धंधे, अ, उद्योगपति के तौर पर अपनी इमेज लेकर के चलते थे, लेकिन उन्नीस सौ निन्यानवे के दौर में jaipur में पहली बार जाट समाज के आरक्षण को लेकर एक बड़ा कार्यक्रम करके समाज की नज़रों में आए थे। उसके बाद में पहली बार कांग्रेस को समर्थन दिया था। कांग्रेस को समर्थन देने के बाद में जब अशोक गहलोत की सरकार बनी और जाट सीएम नहीं बना तो उसके बाद नाराजगी बढ़ी। वो तमाम चर्चाएं हैं कि किस तरह से मील के नेतृत्व में अटल बिहारी वाजपेयी से एक मुलाकात होती है दिल्ली में और कुछ पारिवारिक लोकसभा सीटों का समझौता होने के साथ ही जाट समाज की जो डिमांड थी वो पर्दे के पीछे चली गई, निजी हितों को साधा गया और समय के साथ साथ पॉलिटिक्स के अंदर अपनी पावर को इंक्रीज करते गए। क्योंकि सामाजिक स्तर पर बनने वाले संगठनों का एक कटु सत्य यह है कि उन संगठनों की बागडोर जिनके पास में होती है उनमें से बहुत कम, बहुत कम कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला जैसे नेता होते हैं जिन्होंने समाज की मांग को मुकाम तक पहुंचाया। ज्यादातर नेताओं और ज्यादातर समाजों के जो संगठन होते हैं उनकी एक कटु सत्य यह है कि उनकी बागडोर जिनके हाथों में होती है वो अपने निजी हित साधते हैं, सत्ता के अंदर अपनी पकड़ को मजबूत करते हैं, शक्ति के इर्द गिर्द खुद को स्थापित करने की कोशिश करते हैं या फिर समाज के भीतर खुद को ही शक्ति का केंद्र साबित करने की कोशिशों में जुटे रहते हैं। barmer में हुई राजपूत युवा सम्मेलन में ravindra singh bhati को न बुलाने को लेकर सोशल मीडिया पर अलग-अलग तरह की चर्चाएं हैं। ठीक वैसी ही चर्चाएं जो hanuman beniwal को जाट महाकुंभ में न बुलाने को लेकर के समाज के भीतर दो तरह की राय थी, दो तरह का विभाजन था। आपकी इसको लेकर के क्या कुछ राय है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। और सामाजिक मंचों से किसी नेता के इस तरह से दरकिनार होने से क्या उसकी पॉलिटिक्स पर प-, फर्क पड़ता है, क्या उसकी रफ्तार पर फर्क पड़ता है, क्या उनकी लगाम को कोई कसने की एक रणनीति का हिस्सा हो सकता है? आपकी क्या कुछ राय है इन पूरे प्रकरण को लेकर के कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। political panchayat पर अगर पहली बार आए हैं तो उसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। शुक्रिया।